नमस्कार बीएससी फर्स्ट ईयर। चलिए बेटा आपकी क्लास शुरू करते हैं। आज जो टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं वो आपके एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन का एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, रेक्टिफिकेशन या चापकलन। ठीक है, अब ये जो चापकलन होता है उसकी डेफिनेशन हम देखते हैं और सारे फॉर्मूले और कुछ बेसिक एग्जांपल देख के आज का जो लेक्चर है वो समाप्त करेंगे हम। और इसमें भी इंटीग्रेशन एक बहुत बड़ा इम्पॉर्टेंट पार्ट रहेगा और कर्व ट्रेसिंग भी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट रहेगा। ठीक है, तो चापकलन या रेक्टिफिकेशन कलन या कैलकुलस के उपयोग से, यानी डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन के उपयोग से किसी वक्र के चाप की लंबाई ज्ञात करना ज्ञात करना चापकलन कहलाता है, चापकलन कहलाता है। ठीक है, यानी किसी कर्व हमको दिया हुआ है, अब कर्व कैसा रहता है, जनरली इनफाइनाइट कर्व रहता है, या यदि क्लोज्ड कर्व भी है तो उसके दो पॉइंट्स के बीच की जो लंबाई है कर्व की, ठीक है, वो हमको निकालना है। जैसे मान लीजिए ये हमारा कर्व है एफ एक्स और ये हमारे दो पॉइंट है ए बी, और ये जो लंबाई है एस, इसको निकालना है, इस एस को हमको निकालना है, तो वो क्या कहलाता है, हमारा चापकलन कहलाता है। ठीक है, अब इसके लिए हमारे पास अलग-अलग फॉर्मूले हैं। अगेन आपको क्या रहेगा कि कर्व के हिसाब से फॉर्मूले सेलेक्ट करने पड़ेंगे। चलिए देखते हैं अलग-अलग फॉर्मूले क्या हैं। तो वक्र और सूत्र, वक्र दिया हुआ है y is equals to f x है, तो सूत्र हो जाता है a to b root of one plus d y by d x का स्क्वायर डी एक्स। याद रखिएगा रूट पूरा है, d y by d x का स्क्वायर हो रहा है और उसमें प्लस वन जोड़ रहे हैं, उसके बाद रूट निकलेगा और इस पूरी चीज का इंटीग्रेशन होगा। ठीक है, मान लेते हैं वक्र इस टाइप का है, x is equals to g y, तब फॉर्मूला हो जाएगा c to d root of one plus d x by d y whole square d y. Formula है यदि पैरामीट्रिक या प्राचलिक का वक्र है, x is equals to f t, y is equals to g t, तब फॉर्मूला हो जाता है टी वन से t two root of d x by d t का whole square plus d y by d t का whole square upon into d t. Integrate करना है। अगेन पहले x का डिफरेंशिएशन होगा t के रिस्पेक्ट, y का डिफरेंशिएशन होगा t के रिस्पेक्ट, दोनों जो डेरिवेटिव आ रहे हैं उनको स्क्वायर करेंगे, दोनों को जोड़ेंगे, उसके बाद रूट निकालेंगे। ठीक है। दूसरी जो कॉमन मिस्टेक होती है बहुत लोगों से परीक्षा में, प्लीज ध्यान देंगे, a square plus b square is not equals to a plus b, ये नहीं होता है। ठीक है, ये डायरेक्ट नहीं लिख सकते हैं, इसलिए प्लीज ये गलती नहीं करेंगे। इस सारे क्वेश्चंस में जितने रेक्टिफिकेशन के क्वेश्चंस हैं उसमें ये बहुत लोग मिस्टेक करते हैं। चलिए आगे बनाएँ। फिर आते हैं हमारे standard curve, polar curve. Polar curve कैसे रहते हैं? R is equals to F theta. तो इस केस में जो इंटीग्रेशन रहता है वो रहता है alpha to beta root of R square plus d R by d theta का होल स्क्वायर डी थीटा। ठीक है, इस तरीके का हमारा फॉर्मूला रहेगा। अगेन क्या, आर स्क्वायर करना है, D R by D theta निकालना है, उसको स्क्वायर करना है, दोनों को जोड़ना है, उसके बाद रूट लेना है। ठीक है, और उस चीज का इंटीग्रेशन करना है। तो ये आपके पाँच फॉर्मूले हो गए, चार फॉर्मूले हो गए जिनको आपको याद रखना है। ठीक है, ठीक। यदि, यदि मान लीजिए उल्टा है सवाल, यदि इसको भी एक और फॉर्मूला मैं यहाँ लिख रहा हूँ, वैसे तो ज़्यादा यूज़ नहीं है इसका, पर फिर भी यदि फॉर्मूला आ जाता है इस तरीके का, यानी थीटा का मान आर के रूप में दिया हुआ है, तब हम क्या करेंगे, रखेंगे आर वन से R two root of one plus R d theta by d r का whole square d theta. Formula थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, इसलिए ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब इसमें जो सवाल आते हैं वो आ, सबसे सरल सवाल जो है, कर्व दिया होगा, आपको पॉइंट्स दिए होंगे, इनके बीच में चाप की लंबाई ज्ञात कीजिए, सबसे सरल क्वेश्चन, ठीक है। उससे थोड़े कठिन क्वेश्चन होते हैं, वक्र की संपूर्ण लंबाई ज्ञात कीजिए, दूसरे टाइप के क्वेश्चन। तीसरे टाइप के क्वेश्चन आते हैं, वक्र के लूप की लंबाई ज्ञात कीजिए, थोड़ा कठिन है। और सबसे कठिन जो आता है कि दो अलग-अलग लंबाइयों का आपको या तो तुलना करने बोलेगा कि दर्शाइए कि इस वक्र के यहाँ से यहाँ तक के चाप की लंबाई से इस चाप की लंबाई की दुगुनी है, या फिर आपको तुलना करने के लिए बोलता है कि दो अलग-अलग वक्रों की लंबाइयों का अनुपात इतना है, तो आपको दो सवाल उसमें सॉल्व करने पड़ते हैं। इस कारण से ये सारे सवाल हम देखेंगे, आज कुछ सरल सवाल देखेंगे और कल के क्वेश्चन, कल के लेक्चर में थोड़े कठिन सवाल देख के इस चैप्टर को हम समाप्त करेंगे। तो सबसे सरल टाइप का जो सवाल है उसको हम देख रहे हैं यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा किस तरीके से मैं उसको बना रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहला काम आपका रहता है कि वक्र को पहचानना। आपको वक्र को पहचानिए पहले कि किस तरीके का वक्र आपको दिया हुआ है, उसके बाद फिर उसको क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट करना पड़ेगा, ठीक है। क्वेश्चन दर्शाइए कि वक्र y is equals to log sec x के बिंदु x बराबर ज़ीरो से x बराबर पाई बाई थ्री तक के चाप की लंबाई log two plus root three है, ठीक है। ये आपको प्रूफ करना है। आप सॉल्यूशन कैसे करेंगे, देखिए स्ट्रेट फॉरवर्ड कर्व दिया हुआ है y is equals to log sec x। अब यहाँ पे सेक हो कॉस हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्वेश्चन किसके फॉर्म में है, y और x के फॉर्म में, यानी कि हमारा फॉर्मूला जो रहेगा वो रहेगा ये, लंबाई s is equals to x one से x two root of one plus d y by d x का होल स्क्वायर डी एक्स, ठीक है, इस तरीके से। तो करना क्या है, d y by d x निकालना है। तो d y by d x differentiate कीजिए, लॉग का हो जाएगा one upon sec x, sec x का हो जाएगा sec x tan x, differentiation cancel out, कितना आया टेन एक्स। रखिए s is equals to x one x two क्या दिया है, जीरो से पाई बाय थ्री, ठीक है, root of one plus tan square x d x, ये मिला। तो यहाँ से हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा zero to pi by three root of tan square यानी कितना हो जाएगा sec square x d x, और यहाँ से आ जाएगा zero to pi by three sec x d x. अब यदि सेक एक्स का आपको इंटीग्रेशन याद है तो आप डायरेक्ट रख सकते हैं, नहीं याद है तो आपको बनाना पड़ेगा। चलिए यहाँ बताता हूँ मैं आप लोग को, ट्वेल्थ में ये सब पढ़ा हुआ है इसलिए एक बार फिर से आपको इंटीग्रेशन का रिवीजन कर लेना चाहिए, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ। देखिए लिमिट चेंज नहीं करेंगे, मैं सिर्फ सेक एक्स का इंटीग्रेशन को बता रहा हूँ, सेक एक्स डी एक्स। इसमें हम मल्टीप्लाई करते हैं sec x sec x plus tan x upon sec x plus tan x का डी एक्स। तो ये हो जाएगा आपके पास sec square x plus sec x tan x upon sec x plus tan x d x. तो यदि हम रखते हैं t बराबर sec x plus tan x, तो dx हो जाएगा sec x tan x plus sec square x dx, d t, d t, okay. तो यानी ये बेसिकली ऊपर वाला सारा क्या हो गया, गायब हो गया, यानी ये आ जाएगा, ये आ जाएगा integration d t upon t, यानी इंटीग्रेशन क्या हो गया लॉग ऑफ टी, यानी क्या log of sec x plus tan x, okay. तो यहाँ मान रख दीजिए, ये भी फॉर्मूला याद है तो डायरेक्ट रख सकते हैं, बिल्कुल रख दीजिए। S is equals to log of tan x plus sec x, लिमिट क्या? Zero to pi by three. दूसरी चीज, लॉग के इक्वेशंस को हैंडल करने के लिए याद रखिएगा कि जब तक बेस नहीं दिया हुआ है, स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है यदि, तो आप हमेशा आप क्या मान के चलेंगे कि लॉग का जो बेस है वो हमेशा कैसा है, ई ही मान के उसको चलेंगे। यदि कोई दूसरा बेस होगा तो वहाँ पर मेंशन किया होगा, यदि मान लीजिए मेंशन नहीं किया हुआ है तो आप उसको क्या मानेंगे, लॉग बेस ई ही मानेंगे हमेशा। ओके, सॉल्व करते हैं भाई, चलिए चलिए सॉल्व करने पर जब हम पाई बाई थ्री रखेंगे तो क्या आ जाएगा, log tan pi by three plus sec pi by three minus log tan zero plus sec zero. तो ये हो जाएगा log of tan pi by three tan sixty, tan sixty कितना होता है root three plus sec pi by three tan cos pi pi by three यानी कि वन बाई रूट टू का उल्टा कितना हो जाएगा टू, ठीक है। और इधर आ जाएगा minus log tan zero zero sec zero one, log one क्या होता है जीरो, यानी दूरी कितनी आई, लेंथ कितनी आई, log of root three plus two. ये आपका क्या हो गया आंसर, ठीक है। तो बेसिकली सवाल किसका है, सवाल है इंटीग्रेशन का, सवाल है इंटीग्रेशन का और बहुत थोड़े से डिफरेंशिएशन का। तो ध्यान देंगे इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन में, यदि आपको इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन आता है तो बहुत अच्छी तरीके से आप क्या कर सकते हैं, इसको बना सकते हैं, ठीक है। जनरली जो आ, सवाल हैं आपके नोन कर्व्स के ऊपर भी आ सकते हैं और अननोन कर्व्स के ऊपर भी आ सकते हैं। आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि कर्व का टाइप कौन सा है और किस तरीके से उसको हम बना रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। चलिए एक एक सवाल हम बनाते हैं, थोड़ा सा थोड़ा सा टफ है ये, ठीक है, थोड़ा सा टफ है इस कारण से आ, है स्ट्रेट फॉरवर्ड, लेकिन थोड़ा सा इसको ध्यान से आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए एक सवाल हम यहाँ बना लेते हैं। क्वेश्चन, वक्र x power two by three plus y power two by three is equals to a power two by three का परिमाप ज्ञात कीजिए।
ठीक है, अब परिमाप निकालने के लिए सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। ठीक है, दो तरीके से हम बना सकते हैं, हम इसको कार्तीय मेथड से बना सकते हैं, कार्तीय विधि से। और कार्तीय विधि में हमारा सूत्र क्या हो जाएगा, x one x two root of one plus d y by d x का होल स्क्वायर डी एक्स, ये फॉर्मूला हो जाता है। ठीक है, दूसरा जो मेथड है, दूसरा जो मेथड है वो कैसा है, वो है आपका प्राचलिक विधि से। ठीक है, प्राचलिक विधि जो है उसमें आपको प्राचलिक इसका सूत्र याद रखना पड़ेगा। ये है asteroid x is equals to a cos cube t और y is equals to a sine cube t। ये आपको याद रखना पड़ेगा, इसको आपको रिमेम्बर रखना पड़ेगा। ठीक है, और इस मेथड में सूत्र हो जाता है टी वन से t two root of d x by d t का whole square plus d y by d t का होल स्क्वायर डी टी। तो दोनों मेथड से आप बना सकते हैं, दोनों में सेम आंसर आएगा, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है। आपको जैसा अच्छा लगता है वैसा बना लीजिए। इसका सबसे पहले आपको ट्रेसिंग भी दिखानी पड़ेगी, तो ट्रेसिंग के लेक्चर में और इसके पहले के लेक्चर मैंने एरिया निकालने के लेक्चर में ये कर्व हम बना चुके हैं दो बार, तो मैं यहाँ पे ट्रेसिंग नहीं बता रहा हूँ, पर आपको यहाँ पर इसकी ट्रेसिंग को बताना है। यहाँ प्लस लिखा है, इसका मतलब यहाँ पर आपको ट्रेसिंग भी जोड़नी है। ट्रेसिंग के लिए मैं यहाँ पे आपको ड्रॉ करके बता रहा हूँ कर्व। आप किसी भी तरीके से बनाइए, या तो आप उसको आप उसको बना लीजिए कार्टेशियन की ट्रेसिंग से, या फिर आप पैरामीट्रिक की ट्रेसिंग से बना लीजिए, आंसर सेम रहेगा, एक जैसा ही रहेगा, कोई नई चीज़ उसमें नहीं रहेगी। मैं यहाँ सिर्फ एक बेसिक इसका शेप ड्रॉ करके आपको दिखा रहा हूँ। तो इस तरीके से हम सबसे पहले एक्सिस ले लेंगे और ये जो कर्व है ये प्लस माइनस ए के बाहर नहीं जाएगा, तो उतना ही हम इसको ड्रॉ करेंगे। तो मैं दो पॉइंट ले लेता हूँ, प्लस माइनस ए, दोनों सारे जितने भी हमारे एक्सेस हैं उस पर पॉइंट्स ले लेता हूँ। ये बराबर बराबर पॉइंट्स आप ले लेंगे, यानी ए रेडियस के सर्कल के बाहर ये नहीं बनने वाला है। ठीक है, तो और बनता किस तरीके से है, ये इस तरीके से घूमता हुआ बनता है। ये थोड़ा और कर्व इसको देंगे, थोड़ा सा नीचे की तरफ बनता है ये।
ठीक है, अब यहाँ पर देखिए जो पॉइंट्स है हमारे ए, ये सारे ए पॉइंट्स पे ही है, ठीक है, चाहे किसी की भी वैल्यू क्यों ना हो। तो हमारा जो लेंथ होगी वो ये होगा कि ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट कब कब आता है ये हमको देखना है। तो आप देख सकते हैं कि x किसके बराबर है, a cos cube t, और y किसके बराबर है, a sin cube t, ये है। तो a कब आएगा, जब दोनों की वैल्यू वन होगी। Cos की वैल्यू वन कब होती है, जब t बराबर ज़ीरो हो, और sin की वैल्यू कब होती है वन, t बराबर पाई बाई टू हो। तो ये लेंथ हम निकाल लें, ये वाली लेंथ निकाल लें और इसको मल्टीप्लाई कर दें फोर से, तो टोटल हमको लेंथ मिल जाएगी। तो नंबर टू जो है हमारा लेंथ निकालने का, वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, और मैं किससे बना रहा हूँ, इस चीज़ से बना रहा हूँ, ठीक है। दूसरे वाले के लिए मैं हिंट आपको यहाँ पर दूंगा, वो आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर आपकी लिमिट हो गई t is equals to zero से t is equals to pi by two. उसके बाद फिर निकालेंगे dx by dt, तो dx by dt हो जाएगा a into three cos square t into minus sine t, okay. और dy by dt ये हो जाएगा a into three sine square t into cos t, ये मिल गया। अब हम निकालते हैं dx by dt का square plus dy by dt का स्क्वायर। एक हिंट ये है, एक ट्रिक ये है कि जो भी आपको रूट के अंदर जितने फार्मूले हमने पढ़े हैं अभी, और जो भी रूट के अंदर जो वैल्यू है उसको आप पहले बाहर सॉल्व कर लीजिए। ये सारे फार्मूले पढ़े हमने, तो रूट के अंदर देखिएगा ये वैल्यू है, इसको आप क्या करेंगे, बाहर सॉल्व कर लेंगे। जैसे one plus d y by d x square, one plus d x by d d y square, ये सारी चीज़ें आप क्या करेंगे, इसको पहले सॉल्व कर लीजिए रूट के अंदर डालने से पहले। जो मान आ रहा है उसको रखिए और उसको वहां पर सॉल्व कीजिए, ठीक है। तो फिर हमारा क्या हो जाएगा, सॉल्व अच्छे से बनेगा। रूट के अंदर यदि हम सॉल्व करते तो कई बार रूट पूरा पूरा लगाना भूल जाते हैं और उसके बाद उसके बाद फिर हमारे गलती होने के चांसेस बढ़ते जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। तो मान रखते हैं स्क्वायर करने पर हमारा हो जाएगा ए स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर हो गया नाइन। या एक काम करते हैं, पहले हम रख लेते हैं मान, क्योंकि ऐसे डायरेक्ट करने से गड़बड़ होने के पूरे चांसेस हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका यहाँ पर आ जाएगा three A cos square t minus sine t का होल स्क्वायर और plus three A sine square t और कॉस टी का होल स्क्वायर। तो यहाँ से आपको क्या कॉमन निकलेगा सबसे पहले तो नाइन ए स्क्वायर तो पूरा पूरा कॉमन निकल ही रहा है। उसका देखिए साइन टी कॉस टी दोनों में है, sine t into cos t, square से बाहर निकालेंगे तो पूरा पूरा क्या निकल जाएगा, कॉस स्क्वायर और साइन स्क्वायर। या फिर एक काम हम करें कि पहले हम फॉर्मूले में इसको पुट कर ही देते हैं, तो ये हो जाएगा cos power four t sine square t plus sine power four t cos square t. ठीक है, तो यहाँ से आपके पास क्या बच रहा है, नाइन ए स्क्वायर, बाहर क्या निकल सकता है, sine square t cos square t, अंदर बचेगा आपके पास, यहाँ बचेगा कॉस स्क्वायर टी प्लस यहाँ बचेगा साइन स्क्वायर टी, दोनों जोड़ के क्या हो गया वन, यानी कितना आ गया nine A square sine square t cos square t. अब इसको हम फॉर्मूले में रखते हैं, तो फॉर्मूले में देखिए length S is equals to limit zero to pi by two root of nine A square sine square t cos square t. तो यहाँ मिलेगा आपको zero to pi by two, nine A square बाहर निकल के थ्री ए हो गया, अंदर बचा sine t cos t d t, ये डी टी ये भूलिएगा मत ना लगाना। तो ये हो जाएगा three A zero to pi by two sine two A two t two t upon, sorry upon नहीं आएगा, डी टी और टू भी आएगा, ठीक है, अपॉन आएगा। तो यहाँ से आपको मिल गया कितना, ये आ जाएगा थ्री ए बाई टू और इंटीग्रेशन साइन टू टी का कितना हो जाएगा, minus cos two t zero to pi by two. तो यहाँ से जब हम रखेंगे पाई बाई टू तो ज़ीरो हो गया, लोअर लिमिट ज़ीरो रखने पर zero minus minus plus cos zero कितना हो जाएगा वन, यानी आंसर कितना आया थ्री ए बाई टू। अब ध्यान दीजिए ये लिमिट कौन सी है, कौन से लेंथ की लिमिट है ये, ये है सिर्फ पहले वाला, ये इस, इस चाप की है, इस आर्क की लिमिट लेंथ है। अब इसको हमको किससे करना है मल्टीप्लाई, टोटल फोर से मल्टीप्लाई करना है। तो संपूर्ण या परिमाप, परिमाप होगा चार गुणित एस, यानी कितना, चार गुणित तीन ए बटा दो, यानी कितना हो गया सिक्स ए। ये आपका क्या है, आंसर है। ठीक है, ओके, क्लियर है ये। इस तरीके से आपका सवाल बनता है। अब हम आते हैं इसके कार्टेशियन काउंटर पार्ट पे। तो कार्टेशियन काउंटर पार्ट के लिए आपका फॉर्मूला जो है, चित्र तो सेम बनेगा। मेथड टू, ये आपका होमवर्क है ना, मेथड टू। आपके पास इक्वेशन है x power two by three plus y power two by three is equals to a power two by three. ठीक है, अब इसको हम क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो ये है हमारे पास y power two by three is equals to a power two by three minus x power two by three. ये है y की वैल्यू। ठीक, तो हमारे पास अब इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट, क्या निकालना है, d y by d x, और उसको कर देना है। फिर क्या निकालेंगे, d y by d x का होल स्क्वायर। तो देखिएगा ये सॉल्व हो जाएगा आपका। ठीक है, यहाँ से कोई गड़बड़ नहीं होगी, आराम से सॉल्व हो जाएगा। ओके, अब इसके इसके बाद आपको क्या करना है, वन प्लस निकालना है, one plus d y by d x का होल स्क्वायर, और वो बड़ी आसानी से आपका आंसर आ जाएगा, कोई बहुत ज़्यादा मेहनत उसमें करने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। ठीक है, लिमिट क्या होगी, लिमिट आप देख सकते हैं, जो लेंथ है, जो लेंथ है हमारी वो कहाँ से कहाँ तक गई है, x का मान जो है वो कहाँ से कहाँ तक गया है, ज़ीरो से a तक। तो ज़ीरो से a, तो ज़ीरो से a हमारी क्या हो जाएगी, लिमिट। तो x is equals to, x is equals to zero to x is equals to a। तो आप फॉर्मूला आपको पता है, ये चीज़ आपने निकाल ली, इसको रखिएगा और इंटीग्रेट करना है किसमें, x से ज़ीरो से a तक। ओके, ये आपका होमवर्क है, इसको आप लोग अच्छे से बनाएंगे। ठीक है, आंसर कितना आना चाहिए, सिक्स ए। ठीक है, ये लेंथ है कहाँ से कहाँ तक, फर्स्ट चाप की, फिर इसको आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे, फोर से, तो आंसर आपका सिक्स ए आ जाएगा। ठीक, तो इसको बना के देखिएगा, मैं आपको अगली क्लास में मिलूंगा थोड़े और कठिन सवाल के साथ।